हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका हमारे channel life vlogs and rides पे। मेरा नाम है देव। ये कल हम डे 1 pobitora वीडियो में हम लोग गए थे boating में। अगर वो वीडियो नहीं देखे तो प्लीज़ जाइए, मैं लिंक ऊपर दे रहा हूँ। आज हम जाएंगे Jeep safari पे Elephant और जीप पे। अभी टाइम हो रहा है सुबह के 7 बजे। हम लोग अभी जा रहे हैं Elephant सफारी की तरफ। Elephant वहाँ पे बोर्डिंग पॉइंट है, हम लोग वहाँ पे जाएंगे। और ये <laughs> पहला Elephant जब आ रहा है, ये छोटा है, इसमें नहीं जाएंगे हम लोग, बट ये साथ में रहेगा हमारे, बच्चा सा है, इसका I think 10 साल या 11 साल उम्र होगा। तो हम लोग ऑलरेडी टावर पे पहुंच चुके हैं और ये स्टार्ट हो रहा है हमारा Elephant सफारी। आइए चलिए। सो पहला जो है हम लोगों को जो दिखा वो है राइनोज़। राइनोज़ यूजुअली अकेले घूमते हैं। यहाँ पे जो हम लोग देख रहे हैं कि दो दो राइनोज़ जहाँ पे है वो जो है एक बच्चा रहता है और मम्मी के साथ है ये। <laughs> तो ये साइड वाला जो बच्चा है, सुबह का टाइम है, ये सारे सो ही रहते हैं। हम लोगों ने जितने भी राइनो देखे हैं सब मतलब नींद से ही, हम लोगों ने ही नींद से उठाया उन लोगों का। और नॉर्मली ये सारे ग्रासलैंड्स में ही रहते हैं, खुले मैदान में रहने पसंद करते हैं, झुंड में नहीं रहते, अकेले रहते हैं। तो हमारे साथ Elephant 5-6 Elephant है हम लोगों के साथ में हम लोग जा रहे हैं। तो ये और एक पेयर है, ये बंदा <laughs> ये भी सो रहा था। गेंडा मामा भाई दौड़ा मत देना, हमें दूर ही रहना। और जैसे कि मैं कह रहा था कि हम लोग 5-6 एलिफेंट्स हैं साथ में जा रहे हैं। और ये एक तीसरा जोड़ा यहाँ पे भी है, ये छोटा वाला बच्चा है। और pobitora एरिया ज़्यादा नहीं है, ज़्यादातर ग्रासलैंड्स ही हैं। दूर में आप देख सकते हैं कि जंगल है, लेकिन वो उतना ज़्यादा नहीं है। तो काफ़ी सही रहा, एक्सपीरियंस अच्छा था। तो अभी हम जा रहे हैं Jeep safari की तरफ। Elephant सफारी हो गया अपना, ऑलमोस्ट 30 to 40 minutes होता है Elephant सफारी। तो आप उसके बाद ये भी कर सकते हैं, एक ही जगह पे काउंटर एक है, टिकट एक ही जगह होता है। तो हम निकल पड़े हैं Jeep सफारी पे। हमारे साथ है एक गार्ड और रूट एक ही है, जो हम लोगों ने जो Elephant सफारी किया था उसी रूट से थोड़ा सा अलग है, लेकिन एरिया सेम ही है। काजीरंगा की तरह नहीं है कि यहाँ पे अलग अलग रीजन है, रीजन एक ही है। और हम लोग जा रहे हैं जंगल के बीचों बीच। और ये जो आप देख रहे हैं साइड में, जब बारिश होती है तो ये पानी के नीचे चला जाता है, इसीलिए रोड जो है थोड़ा सा हाई लेवल पे है, रोड पे पानी नहीं आता। लेकिन ये सारा एरिया बारिश का टाइम चला जाता है, इसीलिए अभी टाइम है ऑलमोस्ट अप्रैल के एंड तक खुला रहता है। अप्रैल से लेके 3 महीना park बंद रहता है क्योंकि पानी हो जाता है। तो अगर आपको आना है तो आपको नवंबर से लेके अप्रैल के बीच ही आना पड़ेगा, उसके बीच में 3-4 महीना park बंद रहता है। तो हमारे साथ अभी गार्ड है, हर जीप में एक गार्ड रहता है सिक्योरिटी के लिए। शेर वहाँ पे उतना है नहीं, लेकिन बाई चांस फिर भी कभी राइनो दौड़ा वड़ा दिया तो उसके लिए एक बंदूक के साथ एक गार्ड मैंडेटरी है, रहना ज़रूरी है। जैसे कि आप देख सकते हो उतना जंगल नहीं है, ठीक है। pobitora जो है वो guwahati से 50 किलोमीटर से बहुत ही पास है, तो आप एक ईजिली एक वीकेंड के लिए यहाँ पे आ सकते हैं फैमिली के साथ। काफ़ी अच्छा टाइम बीता यहाँ पे। बहुत सारे रिजॉर्ट्स है आसपास में, उसको बुक कर सकते हैं, बिल्कुल कहीं भी आ सकते हैं। एक दिन काफ़ी होता है आपके लिए घूमने के लिए। तो भाई हो गया हम लोगों का ride, jeep safari, elephant safari. अभी हम निकल रहे हैं pobitora park से बाहर, और ये एक बहुत ही अच्छा एक हैंगिंग ब्रिज है। हैंगिंग ब्रिज क्रॉस करके ही आपको आना पड़ता है Elephant सफारी के लिए। तो ब्रिज एक जो है नदी के ऊपर ब्रिज है और बहुत ही सही है, बिल्कुल रोप हैंगिंग ब्रिज है, केबल से बना हुआ, बहुत ही अच्छा लगता है ये। तो इस टाइम पानी उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन जब बारिश स्टार्ट हो जाता है तो काफ़ी ज़्यादा पानी रहता है, और व्यू यहाँ से जो है बहुत ही सही व्यू है। हम धीरे धीरे जा रहे हैं गेट की तरफ। boating यहाँ पे भी होती है, लेकिन आपको पूछना पड़ेगा, हर टाइम नहीं होता है boating यहाँ पे। तो हम निकल आए अभी, हम हैं होटल pobitora में। ये बिल्कुल pobitora park से बाहर ही है। यहाँ पे थोड़ा सा चाय नाश्ता किया जाएगा। तो भाई लोग आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर है तो लाइक करेगा, सब्सक्राइब करेगा। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।